नमस्कार, ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रगति अग्रवाल। वैश्विक बाजार से मिले कमजोर संकेत और एफएंडओ की एक्सपायरी के दिन घरेलू शेयर बाजार की गिरावट के साथ शुरुआत हुई है। गुरुवार को सेंसेक्स 28 अंक गिरकर 33,817 के स्तर पर खुला है। वहीं निफ्टी ने तिरालीस अंक टूटकर दस हज़ार तीन सौ चौवन के स्तर पर शुरुआत की है। शुरुआती कारोबार में आईटी इंडेक्स में रफ्तार दिख रही है। फिलहाल बाजार में गिरावट बढ़ गई है। अभी सेंसेक्स एक सौ उनचास दशमलव निन्यानवे अंकों की गिरावट के साथ तैंतीस हजार छह सौ चौरानवे दशमलव सत्तासी के स्तर पर कारोबार कर रहा है। वहीं निफ्टी बावन दशमलव पंचानवे अंकों की कटौती के साथ दस हजार तीन सौ पैंतालीस दशमलव बीस के स्तर पर कारोबार कर रहा है। शुरुआती कारोबार में ट्रेड महिंद्रा, सनफार्मा, विप्रो और इन्फोसिस के शेयरों में बढ़त देखने को मिल रही है। पंजाब नेशनल बैंक बुधवार को थोड़ा संभलने के बाद इसके शेयरों में एक बार फिर गिरावट देखने को मिल रही है। गुरुवार को पंजाब नेशनल बैंक के शेयरों में एक दशमलव पैंतालीस अंकों की गिरावट देखने को मिल रही है। इसके साथ ही बैंक का मार्केट कैप अट्ठाईस हजार पंद्रह दशमलव तिरपन के स्तर पर पहुंच गया है। बुधवार को शेयर बाजार ने सुबह तेजी के साथ शुरुआत की। दिन में बाजार में उतार चढ़ाव का दौर रहा, लेकिन आखिरी घंटे में आईटी शेयरों में आई तेजी ने बाजार को सहारा दिया। इसकी बदौलत घरेलू शेयर बाजार बढ़त के साथ बंद हुआ। बुधवार की सुबह बढ़त के साथ शुरुआत करने के बाद शेयर बाजार बंद भी बढ़त के साथ हुआ। बुधवार को सेंसेक्स एक सौ इकचालीस दशमलव सत्ताईस अंक की बढ़ोतरी के साथ तैंतीस हजार आठ सौ चवालीस दशमलव छियासी के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी सैंतीस दशमलव पाँच अंकों की बढ़ोतरी के साथ दस हजार तीन सौ संतानवे दशमलव पैंतालीस के स्तर पर बंद हुआ।
For more information, log on to www.glibs.in.